साथ सवाल और जीने का सार Seven Questions of Highly Aware People श्रिंखला के इस भाग में आईए जाने साथवा सवाल साथवा सवाल साथवा सवाल क्या है? Who am I now? अब मैं कौन हूं? Who am I now? अब मैं कौन हूं? क्यूंकि खुद को शरीर मानने लग जाते हैं वैसे जीने लग जाते हैं इसका रमाइंडर मिलना चाहिए तो साथवा सवाल Who am I now? प्यारे खुजियां Smile please now केमरा में फोटो निकालने से पहले कहता है Smile please साथी बाद में कहते हैं फोटो निकलने के बाद क्योंकि फोटो निकल गया तो आपका रोल समाप्त हुआ अब हस सकते हैं वरना फोटो खुजवाते वक्त लोग रोल में होते हैं यह फोटो कहीं लगाना चिपकाना है किसी को दिखाना है लड़की वालों को लड़के वालों को नुकरी के लिए तो समाइल कब आएगी असली समाइल कब आएगी रोल में या रोल से बाहर आकर असली समाइल कौंसी होगी तो दारण में एक इंसान जो नुकरी करना चाहता है उसको नुकरी चाहिए ट्रेनिंग चाहिए उसका मित्र जो फॉरेंड कंट्री में रहता है उसको बुलाता है कि तुम्हें में नोकली दिलाता हूँ, ट्रेनिंग देता हूँ, तुम आजाओ, तो वो कहता है ठीक है कहां आजाओ, वो जगे का पता बताता है, यहां यहां आजाओ, इस दिन पर आजाओ, वहां एक फंक्शन चल रहा है, उसी जगे पर हम बिलेंगे, एक तैय करते हैं, ज जगे, जो इसके लिए आसान हो और इसके लिए आसान हो, तो एक फंक्शन है, इस दिन पर इस दिन आजाओ, दस बजे आजाओ, वो परसन पहुंचता है, मैं उसने पूछ लिया होता, अगर मैं पहुंच जाओ और तुम नहीं हो तो फिर मैं कन्फिस हो जाओंगा, तो मैं एक ही शबदा कहना, वेन, वेन, व अGrू आइन, वेन शबदा कहा तो तुम्हारी सम agua स्वाल जाएगा, को per Religion यहीं ही एर तर तुम्हें कोई पारिशान नहीं करेगा। तो चलो कुछ तो बताया, और वह पहुंच किया च्छेगह, दस बजे पहुंच गया बर समय की गड़बट जैसे लोग एक देश से दूसरे देश में जाते समय का थोड़ा सा पैमाना अलग होता है सुबह के दस बजे कहा था अगर रात के दस बजे कहा था समय का confusion हुआ तो वो पहुंच गया सुबह सुबह के दस बजे में और उसका मित्र आने वाला है दस बजे रात के समय में अब ये पहुंच गया है और देख रहा है मित्र तो मिला नहीं और कोई आकर उसको कहता है अपनी बहाशा में इधर क्यूं खड़े हो उधर जाओ तो इसे को एक शब्द मालम में वो वेन कहता है तो वो परसन ठीके करके चला जाता है पर ये फंक्शन में गोम रहा है वहां खाने बिने की चीज़े रखी है कोई चीज लेने खाने के लिए लेता है तो कोई वेटर आकर उसको कुछ कहता है बाशास को समझ में नहीं आ रही तो ये वेन कहता है तो वोईटर चला जाता है ये खाता है पिता है वहाँ पर और बहुत सारे मनोरंजन चल रहे हैं वहाँ पर जैसे मेले में लोग अलग अलग तरह की वेवस्ताएं होती है वो हर जगे जा रहा जहां पर भी प्रावलम आया कन्विजन आया वेन कहता है और उसको कोई कुछ नहीं कहता तो दिन बर ये चल रहा है हर एक्टिविटी से जब तो उसका मित्र आये मित्र जब पहुंचा तो उसने देखा ये बच्चों के साथ खेल रहा है कई सारे बच्चे उसके मित्र बन गए है खेल रहे है वे मदा ले रहे है तो ये आकर पहुंचता है पुछता है आरे तुम इतने लेट क्यों आये फिर पता चलता है कि समय की गड़बड हो गई थी तो अब ये मित्र मित्र इसको लेकर जाता है होटल में और वहां तो लेट हो गया है तो आराम करते सुबह बात करते सुबह उड़ता है फोरें का मित्र देखता है यह ही नहीं जगे पर नीचे जाके डूनता है तो देखता है वह उस होटल में लोगों के साथ काम कर रहा है जो महमान आ रहे ह उनके साथ बात्चित कर रहा है। तो उसको आश्चर होता है कि अर यह तो सब लोगों के साथ घुल मिल गया है। और अपने मित्र को कहता है कि तुम तो अच्छा सेट हो गए यहां पर। तो बलता है मुझे तो बहुत मजा आ रहा है। अब बताओ मेरी नोकरी कौनसी है और मजे क्या ट्रेनिंग देने वाले हो। तो यह कहता तुम्हे नोकरी भी मिल गए तुम ट्रेंड भी हो गए। इसी होटल में मैनेजर की पोस्ट के लिए तुमको बुलाया था। और वो तुम काम कर रहे हो। ट्रेंग भी हो गई और नोकरी भी मिल गई। इंटर्वी भी हो गई। स्लेक्ट भी हो गए। सब हो गया। तब कहाने में यह सब क्यों हुआ कैसे हुआ। यह परसन जो डराडरा सा आया था। उसने क्या ट्रेंड ली। इसको शब्द कहा था वेन। व-a-i-n जिसका अर्थ क्या है। व-a-i-nौ तो कहानी में कही सारे एक्जम्ब्स, परिशानियां, जो एक इंसान के डे-to-day life में आती है। वह सामने लेकी बाशा समझता नहीं। सामने लेकी बाशा समझता नहीं। यह ऐसे क्यों देख रहा है। मुझे रेस्पेट क्यों नहीं कर रहा है। मेरा काम क्यों नहीं कर रहा है। मेरी बात मानता क्यों नहीं है। मेरा काम पहले क्यों नहीं करता है। ऐसे शब्दों का इस्तमाल क्यों करता है। ऐसे शब्दों का आर्थ हम्में निकम्मा हूं, नकारा हूं, इसका आर्थ हम काम नहीं कर रहे हैं, क्या, ऐसा बोल दिया मुझे, तो वो तुरंट कुछ रियेक्ट करता है, तो ये सुचुशन से, हर एक अपने जीवन में देखे, कुछ सुचुशन आती है और वो परिशान होता है, और वो फॉरंट का मित्र आया नहीं है, तो वो कितना परिशान हो जाएगा, अगर उसके पास वो शब्द नहीं होता, तो वो कितना दुखी रहता, दस बज़े तक इंतजार करना उसके लिए कितना भारी पड़ता, तो इनसान को अगर ये ग्यान नहीं है, तो जीवन उसके लिए कैसा होता है, किती तकलीफों से वो जीता है, अन्त तक कैसे खीषता है, हमेशा सुसता, ये हो जाएगा तो मैं खुश होँगा, वो हो जाएगा तो मैं खुश होँगा, रिक्टार हो जाएगा तो खुश होँगा, इतने पैसे आ जाएगी तो खुश होँगा, ये सेट हो जाएगा, ये घर आ जाएगा, ये गाड़ी आ जाए, ये शादी हो जाए. मर फिर अच्छली क्या होता है? देखा कि हर समस्या से वो पलाइन कर रहा है, भाग रहा है, नेक्स सिन गे लिए इन्जार करता है. कलू मन के शिकंजे में, कलू सिंग के शिकंजे में, खीच रहा है. अगर जिसको ये मालम है तो उसके साथ क्या हो रहा है वो देखा गया कि बच्चों के साथ खिल रहा है एक नई जगे पर नए वातावरण में नए लोगों के साथ भाशा नहीं आती है पहरावा अलग है सब कुछ अलग है बर फिर भी वह खुश है ऐसा क्या रहस्य जान गया हो आप ज़ा वहाँ वही रहसय आपको जानना है कि आप जब किसी भी सीन में हो और अपने आपसे पुछते हो हूँअ को डिर बले कु था श्यूंदे कुछ दिर पहले अप म trud सा थे कुछ दिर पहले एक अक्डू इंसान थे कुछ दिर पहले एक परेशान थे क।ट दिर प कुछ दिर पहले कन्फ्यूज परस्नेलिटी, कुछ दिर पहले गुस्से में थे, कुछ दिर पहले एहंकार का दर्शन हो रहा था, कुछ दिर पहले कंपरिजन कर रहे थे, कुछ दिर पहले, बर अब कौन हो? तो कुछ दिर पहले में ये था, अब कौन हूँ जैसे ही याद आएगा अब मैं कौन हूँ तो आप तुरंद अनुभव पर पहुंच जाओगे, फिर कैसे देखोगे, देखोगे समझता सुलजगी, देखो फाइनल टूल जब तक लोग नहीं समझते हैं, तब तक वे बाकी टूल्स में लगे रहते हैं, बाकी टेक्निक्स के द्वारा खुद को समझते रहते हैं, कुछ तो करते करते अपना जीवन समाप्त करते हैं, असी साल, सौ साल, फिर जो तकनिक काम में आती, जो फर्मॉला काम में आती, उसी को ही रिपीट करते रहते हैं, सभी के साथ, जब तक फाइनल टूल नहीं मिला, जब तक फाइनल टूल की कन्वेक्शन नहीं हुई, तब तक वो सब चीज़े ठीक है, मर जब फाइनल टूल म जो आप आदत डाल दॉर दियान में आप क्या कर रहे होते धियान में State amal Daida that भृरा दिन ओडजान प्रा ऺ्य ऑसके आदत डाल रहे इसलिए वो समय बहुत इंबौडबंड does मर अब तक आपने उल्टा समझा था, अभी ध्यान किया, अभी दिनबर ध्यान नहीं किया. ये इंसान दस बजे से लेकर रात दस तक क्या कर रहा था? ध्यान ही कर रहा था, ना? कि सुचेशन आ रही थी, when? W-A-I-N, Who am I now? कुछ दिर पहले, confused इंसान था, अब कौन हूँ? रोल में गए और रोल से बाहर आए. रोल से बाहर आए, तो smile please. Smile please now. Who am I now? अब मैं कौन? कुछ दिर पहले जो भी था? इस्त्री था, पुरुष था, हिंदू था, मुसल्मान था, काला था, गोरा था, लंबा था, ठिंगना था. कुछ दिर पहले बोल रहे थे, और ये ड्रेस में को सूट नहीं होती है. Who am I now? मेरी हाइट उतनी है नहीं, मेरा हाथ पुछता नहीं है. तो ठीक है, पहले ठिंगने थे, अब हुए मैं नहीं होती है. हर अचन के साथ. तेखो, जो नाटे होते, उनको अपनी अचने आती है, जो लंबे होते है, उनको अपनी अचने आती है. अलग-अलग सुचुएशन में. तो हो हिंदू होते है, उनको अचने अचने आती है, जो मुसल्मान होते है, उनको अचने आती है. तो का हूँ गे? क्योंकि जैसे ही भूले, खुद को याद दिलाया, हुए मैं नाओ, तिर ठीक है, उसकी चिंदा मत करो, क्यों भूल गया, मैं क्यों इस तरह के पंक्तियां बोलने लग गया, मैं तो परिशान हो गया हूं सबसे, एक सेकंड पहले कह रहे थे, अच्छा ठीक है, हुए मैं नाओ, कुछ दरह पहले वो रोल कर दिया, हुए मैं नाओ, जैसे परसंग जाता है, फोटोस निकलवाता है, मेले में जाते ने लोग, तो एक फोटोशाप होता है, अंदर अलग अलग ड्रेसिस होती है, तो लोग आज से ये ड्रेस पहन कर में फोटो निकलवाता हूँ, वो ड्रेस पहन कर फोटो निकलवाता हूँ, अलग-अलग ड्रेसिस है, किसान की ड्रेस, किसान की ड्रेस में कैसे लगूँगा, तो वो पकड़ी विगड़ी पेनेगा, किसान की ड्रेस पेनेगा, जवान की ड्रेस, फौजी एक है, फौजी की ड्रेस पेनेगा, उसमें मैं कैसे लगता हूँ, फोटो निकाला हूँ, फोटोग्राफर तो उस दो कहेंगा, smile please, मैं जो आपको देख रहा है, वो कहेंगा, हो फोटो आओ बाहर, now smile please, फोटो खच गया, आओ, पसर किया मैं बहुत दुखी वहाँ, फोटो खच गया, आओ बाहर, दुखी इंसान के ड्रेस में फोटो निकलवाया आपने, हो गया, आओ बाहर, smile please, now, आओ, जो कितना आसान है, अभी कुछ देश पहले कुछ रोल कर रहे थे, एक ड्रेस पहली, लालच की लाल ड्रेस पहनी है, तो अच्छा, ठीक है, हो गया फोटो, बहर आओ, कामचोरी की काली ड्रेस पहनी है, फोटो निकलवाया, ठीक है, मेले के लिए ठीक है, मेले मीन आप खुद को अलग अलग रूपों में देखना चाहते है, सेल्फ क्या चाहता है, खुद को अलग अलग रूप में देखना चाहता है, इतने शरीर वनना क्यों आशक थे, परत्वी बर, कि इतने रूपों में वो खुद को देखना चाहता है। इस ड्रेस में फोटो निकल वाँ उस ड्रेस में फोटो निकल वाँ। पहनो अलग अलग ड्रेसिस, कोई दिक्कत नहीं है। हर ड्रेस में जाओ, लाल में जाओ, काली में जाओ, तो गुस्से, नफरत, द्वेश, इर्शा की गरम ड्रेस पहनना चाहते है, तो थंडी जादा है, तो फर्वाली फर्फर कुछ चाहिए आपको, तो पहनो बली, के से खुशार के लिए थाव्र काश्मीर, कि में लिए काश्मीर की बार।। में ये पहनने में थाव्र्फर क्यादा है, नफरस का रा ऱंकि राव्र कारीश, टuçãoना ते बसे करना भीने काश्मीर का तक आध के अ bet लिएक में उत छुए है। इस अंटापके लगने में में ही ड होटो किशिग है अभी आजाओ अल्बम में लग क्या अल्बम आरम से देखना तो इतना मजा लिया जा सकता है अगर आप कोई याद है अगर आप ध्यान का समय सही उपयोग में लाते है फिर दिन पर ध्यान चल रहा है समस्याई वेन हुए मैं ना सर्श्री द्वारा दिया गया यह संदेश तेजग्यान का केवल परिचय मात्र है तेजग्यान नहीं तेजग्यान सर्श्री महा आस्मानी परमग्यान शिविर में प्रदान करते हैं इसका असली आनंद आप शिविर में भाग लेकर ले सकते हैं झाल